मौसम बदलने के साथ साथ बच्चे सर्दी खांसी की चपेट में भी बहुत जल्दी आ जाते हैं। ऐसे में हमें किन खास बातों का ध्यान रखना चाहिए और ऐसी कौन सी होम रेमेडीज है। बेसिकली ये 5 होम रेमेडी में से यदि आप एक भी अप्लाई कर लेते हैं तो गारंटेड है कि आपका बेबी बहुत जल्दी ठीक होने वाला है, उसकी सर्दी खांसी में बहुत जल्दी आराम होगा। सबसे पहला है नेज़ोक्लियर। नेज़ोक्लियर जो है वो बेबी के नोज़ को एकदम इंस्टेंट रिलीफ देता है। ये बस नमक का पानी होता है, आप फोटो में देख सकते हैं। इसमें कुछ भी हार्मफुल केमिकल नहीं होता है। इसे अप्लाई करने का भी एक तरीका है, आप पिलो में बेबी को रखिए, थोड़े ऊंचे सरफेस में रखना है। उसके बाद फ़ोटो में दिखाए तरीके से आपको बेबी को सेट करना है और उसमें नेज़ोक्लियर की 1 से 2 ड्रॉप आपको डालनी है। बस आपके बेबी की नोज़ आसानी से खुल जाएगी और वो रात को आराम से सोने वाला है। सेकेंड है अजवाइन पोटली। ये हमारी आयुर्वेदिक मेडिसिन कह सकते हैं आप, बहुत पुराने ज़माने में और आज भी माएँ यही यूज़ करती है। अप्लाई करने का तरीका ये है, अजवाइन को हल्का सा आपको फ्राई पैन में रोस्ट करना है और एक मसलिन क्लॉथ लेकर उसमें एक पोटली बना लेना है और आपका बेबी जो बेड में सोता है उसके पास इसे रखिए ताकि उसे इसकी खुशबू आती रहे। साथ में आप इसे उसके नोज़ में सूंघा भी सकते हैं। ये बहुत बहुत ज़्यादा असरदार है। एक बार मेरे कहने पर ये रेमेडी आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अगर आपका बच्चा बड़ा भी है, 5 to 7 years का भी है, तो भी ये रेमेडी काम करेगी। थर्ड होम रेमेडी है हॉट रनिंग बाथ। ये बहुत कारगर उपाय है। आप जस्ट बाथरूम में जाइए और हॉट शावर ऑन कर दीजिए, गीज़र ऑन कर दीजिए, बाथरूम में भाप भर जाएगा। उसके बाद आप बच्चे को वहाँ लेकर जाइए, वो जैसे जैसे सांस लेगा वो स्टीम उसके नाक में जाएगा, उसकी नोज़ ब्लॉकेज पूरी तरह से खुल जाएगी और बच्चा आसानी से सांस ले पाएगा, उसकी सर्दी खांसी में भी आराम होगा। ये प्रोसेस आप रोज़ बच्चे के साथ कर सकते हैं। I am 100% sure बच्चे की सर्दी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। फोर्थ रेसिपी है बेबी विक्स। जी हाँ, बेबी विक्स हम सबको मालूम है, बट इसे अप्लाई करने का तरीका शायद कुछ लोगों को ही पता है। आप इसे बच्चे के तलवे में लगा दीजिए। 1 से 2 साल तक का बच्चा है तो ये डेफिनेटली वर्क करने वाली रेमेडी है। तलवे में लगा दीजिए और बहुत अच्छे से आपको लगाना है, खासकर ये बच्चे के सोने के टाइम आपको यूज़ करना है। तलवों में हमने अच्छे से लगा दिया। अब बच्चे की छाती में और पीछे की तरफ आपको अप्लाई करना है और बच्चे को सॉक्स पहना देना है। जी हाँ, बच्चे को सॉक्स पहना देंगे। 3 से 4 घंटे बाद आप सॉक्स उतार भी दीजिएगा, बच्चे की सर्दी खांसी आसानी से ठीक हो जाएगी। फिफ्थ जो रेमेडी है वो हॉट टावल। आपको एक सॉफ्ट नैपकिन या टावल लेना है और आपको एक पतीला लेना है, उसमें पानी को अच्छे से गर्म करना है। उसके बाद ये नैपकिन को उसमें डुबोकर आगे आप फ़ोटो देख सकते हैं अगर आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो। नैपकिन को गर्म पानी में डालकर उसे अच्छे से निचोड़कर बच्चे के छाती में आपको सेकना है, सेक देना है गर्म पानी का। उसके पहले आप बेबी विक्स अप्लाई कर सकते हैं या जस्ट ऐसे ही आप भी कर सकते हैं, या फिर मैंने जो पहले अजवाइन की पोटली बताई थी उसे भी आप हल्का सा सेक कर बच्चे के छाती में रख सकते हैं। बच्चे को बहुत जल्दी आराम मिलने वाला है इस रेमेडी से। दवाई वगैरह एक तरफ है, बट घरेलू रेमेडी जो है वो 100% इफ़ेक्टिव रहती है और इसमें कोई भी नुकसान होने का कोई चांस ही नहीं है। जो हॉट टॉवेल है उसको आप खासकर बच्चे के छाती के साइड में और पीछे के साइड में, बैक साइड में आपको स्टीम देना है गरम टॉवेल का, तो उससे उसको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। अगर 2 साल से बड़ा बच्चा है तो मैं रिकमेंड करूँगी कि आप बच्चे को भाप दीजिए, जैसे कि ये फ़ोटो में दिखाया गया है। इसके साथ ही और बहुत सारे हमारे नुस्खे हैं, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन में चले जाइए, बट आज मैं आपको सरसरी तौर पे ये बता देती हूँ। सबसे पहला है लहसुन। लहसुन की आप माला बना लीजिए और उसे बच्चे को पहना दीजिए। आप देखेंगे 1 से 2 घंटे के अंदर बच्चे की सर्दी खांसी कम हो जाएगी। दूसरा जो रेमेडी है वो है प्याज। प्याज लेंगे, उसे बारीक कट कर लेंगे और उसको मिक्सी करके उसका जूस बना लेंगे और उसमें हींग डालकर छाती में, तलवों में लगा देंगे। बच्चे की पुरानी से पुरानी सर्दी खांसी ठीक हो जाएगी इस रेमेडी से और आप मुझे आकर thank you बोलेंगे। प्लीज़ कमेंट करिएगा अगर कोई भी रेमेडी वर्क करती है तो। इसके बाद है जायफल। जायफल को आप पानी के साथ एक पेस्ट बना लीजिए और इसे बच्चे के नोज़ में लगा दीजिए। ये मैंने खुद अपने बच्चे पे अप्लाई किया है, बहुत इजी रेमेडी है। तो आज हमने 5 रेमेडी जानी और 5 रेमेडी इसके पार्ट 1 के भाग में है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो जाकर देखिए। इन पांचों रेमेडी में से आप एक भी रेमेडी इस्तेमाल करते हैं तो आपका बच्चा बहुत जल्दी ठीक होने वाला है। सर्दी खांसी होने पर बच्चा अक्सर चिड़चिड़ा हो जाता है, उसके चेहरे की मुस्कान गायब हो जाती है, वो आसानी से सो नहीं पाता है। तो दवाई के साथ साथ आपको घरेलू उपाय भी ज़रूर से करना चाहिए, तभी आप भी हैप्पी रहेंगे और आपका बच्चा भी हैप्पी रहेगा। अगर उसे नोज़ ब्लॉकेज है और सर्दी खांसी है तो वो रात को आसानी से सो भी नहीं पाएगा और दिन भर आपको परेशान करेगा। I hope आपको ये आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि ज़रा भी अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए। साथ ही कुछ बातों का ध्यान ज़रूर रखिए। ब्रेस्ट फीडिंग ज़रूर से कराना है आपको डेली, बेबी का ईयर्स कवर करना है और डायरेक्ट फ़ैन की हवा में बच्चे को नहीं सुलाना है। पिलो में थोड़ा ऊंचा सर रखकर सुलाइए और नेजो क्लियर के साथ कोई भी एक होम रेमेडी यूज़ कीजिए। ऐसे ही घरेलू होम रेमेडी के लिए please like and subscribe our channel. तब तक के लिए be happy, be healthy, subscribe for more videos.